ग्रह नक्षत्रों की लगातार बदलती चाल मनुष्य के जीवन को तरह तरह से प्रभावित करता है। कभी व्यक्ति को अपने जीवन में हर तरफ से शुभ नतीजे मिलते हैं तो कभी जीवन में परेशानियां उत्पन्न होने लगती हैं। ज्योतिष के जानकारों के अनुसार जो भी उतार चढ़ाव हमारे जीवन में आते हैं, इसके पीछे ग्रह नक्षत्रों की चाल मुख्य जिम्मेदार मानी गई है। यदि राशि में ग्रहों की चाल ठीक है तो इसकी वजह से शुभ फल की प्राप्ति होती है, परंतु इनकी स्थिति ठीक ना होने के कारण विपरीत परिस्थितियों से गुजरना पड़ता है। हर किसी व्यक्ति की राशि उसके लिए बहुत महत्वपूर्ण बताई गई है। राशि की सहायता से भविष्य से जुड़ी हुई जानकारियां हासिल की जा सकती हैं। ज्योतिष गणना के अनुसार आज हम आपको कुंभ राशि के बारे में बताने वाले हैं। आज कामकाज और व्यापार में आपको आकर्षक लाभ होगा। लोगों को अपनी बात समझाने में आज आप सफल रहेंगे और लोग भी आपसे सहमत होंगे। शिक्षक, राजनेता और वकीलों के लिए दिन अच्छा है। लिखित कामों को करने के लिए दिन आज बहुत ही अच्छा है। आज कोई काम आपके मन के मुताबिक नहीं होता है तो उसके लिए दुखी ना हो। आज आप पर जिम्मेदारियों का बोझ कुछ अधिक होगा। अपने आसपास के लोगों के साथ आज आपको अपना रवैया सहयोगपूर्ण रखना होगा। आज आपको कुछ ऐसे काम भी करने पड़ सकते हैं जो आपको पसंद नहीं है। कोई बड़ा काम करने से पहले उसकी अच्छी प्लानिंग कर ले। जोश में आकर कोई कार्य आज ना करे। यदि कार्य क्षेत्र में कोई परेशानी चल रही है तो वह आज खत्म हो सकती है। आज आपको जमीन जायदाद से फायदा भी हो सकता है। दोस्तों, ऐसे ही महत्वपूर्ण बातें आज की इस वीडियो में बताने वाले हैं, तो इस वीडियो को अब भी लाइक करें और भोलेनाथ जी का आशीर्वाद चाहते हो तो कमेंट में जय भोलेनाथ जी लिखना ना भूले। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। इस चैनल पर आपको सिर्फ और सिर्फ कुंभ राशि के बारे में वीडियोस देखने को मिलेगी, तो आप भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए दोस्तों, जानते हैं कुंभ राशि के बारे में विस्तार से। सबसे पहले बात करते हैं आपके लिए आपका सामान्य राशिफल किस तरह से रहने वाला है उसके बारे में। आज मिलने वाले अनुभवों से आप जीवन में बहुत कुछ सीख सकते हैं। अपनी क्षमता के बल पर आप अपने व्यापार में भी लाभ के स्तर को छू सकते हैं। आज मित्रों के साथ गंभीर विषय पर विचार विमर्श कर सकते हैं। आज आपके लिए अच्छा यही होगा कि आप पुरानी बातों को भूल जाएं और पुरानी बातों और चिंताओं को मन में ना रखें। पुरानी बातें आपके बनते कार्यों में केवल बाधा का काम करेगी। आज आप अपने कार्यक्षेत्र में अपने नम्र स्वभाव के कारण लोगों को अपने से जोड़ने में सफल रहेंगे। आज आर्थिक मामलों पर विचार करने और भविष्य के लिए योजनाएं बनाने के लिए अच्छा दिन है।
दोस्तों, ध्यान में रखने वाली बातों के बारे में बात करें तो आज आपकी कोई ऐसी मनोकामना पूरी हो सकती है जिसके बारे में आप पिछले कुछ समय से बहुत अधिक सोच रहे हैं। आज आपको अपना जिद्दी स्वभाव त्यागना होगा। यदि कोई समस्या है तो साफ मन और खुले दिल से उस पर बात करें, समस्या अपने आप हल हो जाएगी। आज पैसों की आवक और जावक बराबर रहेगी, अर्थात आप जिस तेजी से धन कमाएंगे उसी तेजी से धन खर्च भी हो जाएगा। आज संबंधियों द्वारा कुछ अच्छे समाचार आपको मिल सकते हैं। आज छोटे मोटे मनोरंजन के कामों में आपका मन भी अधिक लगेगा। कुछ लोग आज आपकी नकल भी कर सकते हैं। दोस्तों, धनराशि पर की अगर बात करें तो अभी आपका पूरा ध्यान कानूनी मामलों और धन के मामलों पर है। थोड़ा सब्र रखें क्योंकि आने वाला समय अच्छा भाग्य लेकर आएगा। आज आप पिता की तरह किसी सम्मानीय व्यक्ति के साथ सत्संग, प्रवचन या कॉन्फ्रेंस में जा सकते हैं। याद रखें, कल की तैयारी करने का सबसे अच्छा रास्ता है आज मेहनत करना। आपको ऑफिस के उस व्यक्ति के रूप में जाना जाता है जो हर परेशानियों को दूर कर सकता है। सार्वजनिक संबंध अधिक समय लेते हैं लेकिन उनसे अधिक फायदा होता है। दोस्तों, करियर राशिफल की बात करें तो आज आपको कार्यक्षेत्र में आगे बढ़ने का मौका मिलेगा। विषम परिस्थितियों में भी आसानी से काम कर लेने के कारण आप बहुत आगे बढ़ सकेंगे। आप में वो काबिलियत है जो आपके अधिकारी आपसे चाहते हैं। समय के साथ आपके करियर में उतनी वृद्धि जरूर होगी जितनी कि आप सोचते हैं। दोस्तों, लव राशिफल की अगर बात करें तो आपका जीवन साथी आपके जीवन का वो गहना है जो सफलता के साथ-साथ परेशानियों में भी आपका सहयोगी है। उसके लिए कुछ स्पेशल करना ना भूलें या साथ में अकेले कहीं घूमकर आए। दुर्घटनाओं या हानि से बचने के लिए सावधान रहे। आज का दिन आपके लिए शानदार है जिसमें पूरी स्पॉटलाइट सिर्फ आपकी ओर है। आपका प्रियतम आपकी रोमांटिक कुशलता और आपकी कंपनी दोनों की तारीफ करेगा। दोस्तों, स्वास्थ्य राशिफल की अगर बात करें तो आज आप अपनी जीवन शैली से गंदे और अस्वस्थ विकारों को निकाल फेंके। अगर आप धूम्रपान करते हैं तो आज उसे छोड़ने का उचित समय है। दोस्तों, यह थी कुंभ राशि के बारे में। अब बात करते हैं अपनाए गणेश जी के ये पांच अद्भुत उपाय। धन लाभ से लेकर सांसारिक सुख तक सभी मुरादें होंगे पूरी। गणपति बप्पा को हम सभी विघ्नहर्ता के नाम से भी जानते हैं। ऐसा कहा जाता है कि यदि आप गणेश जी को प्रसन्न करने में सफल हो जाते हैं तो आपकी लाइफ के सभी विघ्न यानी कि समस्याएं हल हो जाती हैं। जीवन के हर मोड़ पर कुछ न कुछ बाधाएं आती ही रहती है। यदि आप इन बाधाओं को आसानी से पार कर अपने मुकाम तक पहुंचना चाहते हैं तो गणपति जी आपकी सहायता कर सकते हैं। वैसे भी मान्यता है कि किसी भी काम की शुरुआत करने के पूर्व गणेश जी की पूजा पाठ अवश्य करना चाहिए, उससे वो कार्य अतिशीघ्र संपन्न हो जाता है। इसी बात को ध्यान में रखते हुए आज हम आपको गणेश जी के कुछ खास उपाय बताने जा रहे हैं। पहला है, मस्तक पर लगाएं पांच दुर्वा।
यदि आप हमेशा अपने ऊपर गणेश जी का आशीर्वाद चाहते हैं तो रोजाना स्नान करने के बाद गणेश जी को पांच दुर्वा यानी कि हरी घास चढ़ाना चाहिए। एक बात का विशेष तौर पर ध्यान रखें कि आपको ये दुर्वा गणेश जी के चरणों में नहीं बल्कि मस्तक पर रखना चाहिए। चरणों में दुर्वा नहीं चढ़ाई जाती। दुर्वा चढ़ाने के दौरान इंद दुर्वादल ओम गम गणपतये नमः इस मंत्र का जाप करें। दोस्तों, अगला है शमी का पौधा। शास्त्रों के मुताबिक शमी के पौधे से आप गणेश जी और शनिदेव दोनों को ही प्रसन्न कर सकते हैं। ऐसी भी मान्यता है कि श्री राम ने रावण पर विजय प्राप्त करने के लिए शमी के पौधे की पूजा की थी। शमी के पौधे के पत्ते गणेश जी को प्रिय होते हैं, इसलिए यदि आप इसके कुछ पत्ते गणेश जी को अर्पित करते हैं तो आपके सुख में वृद्धि होगी। इसके अलावा धन की आवक भी बढ़ने लगेगी। अगला है पवित्र अक्षत यानी कि चावल। गणेश जी को पवित्र अक्षत चढ़ाना भी लाभकारी माना जाता है। पवित्र चावल मतलब ऐसा चावल जो कहीं से भी टूटा ना हो। एक बात का ध्यान रखें कि आपको ये चावल गीले करके ही चढ़ाना चाहिए। गणेश जी को सूखे चावल नहीं चढ़ाए जाते। उबले हुए चावल चढ़ाने के दौरान इंद अक्षतम ओम गम गणपतये नमः इस मंत्र का तीन बार जाप जरूर करें। अगला है लाल सिंदूर। गणेश जी को पूजा में मस्तक पर लाल सिंदूर लगाएं। इसके बाद अपने माथे पर ही इसी सिंदूर से तिलक लगाएं। ऐसा करने से गणेश कृपा सदैव आपके साथ रहती है। यह तिलक आपको मुसीबतों से भी दूर रखता है। तिलक लगाते समय इस मंत्र का उच्चारण कर सकते हैं। सिंदूर शोभना रक्त सौभाग्य सुख वर्धनम शुभद कामद चैव सिंदूर प्रतिगृह्यताम ओम गम गणपतये नमः। अगला है मोदक। मोदक गणेश जी का प्रिय भोजन माना जाता है। इसकी वजह यह है कि परशुराम जी से युद्ध करते वक्त गणेश जी का एक दांत टूट गया था। इस वजह से उन्हें चबाने में दिक्कत होती थी। मोदक काफी मुलायम होती है, ये मुंह में जाते ही घुल जाते हैं, इसलिए इन्हें प्रसादी के रूप में चढ़ाने से गणेश जी खुश हो जाते हैं। एक बार गणेश जी प्रसन्न हो जाए तो आपकी सभी मनचाही इच्छाएं भी पूरी हो जाती है। तो दोस्तों, ये थे वो पांच उपाय जिसे करने से आपकी सभी मुरादें पूरी होंगे। तो दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक जरूर करेगा, साथ ही हमारे चैनल trending rashifal को सब्सक्राइब करेगा। तो मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। धन्यवाद।